आज पिछ काफी ड्राइ लग रही है स्पिनर्ज आज एक बड़ी भूमी का निभा सकते हैं सब का स्वागत है इस खूप सुरद मैदान में टॉस के लिए यहाँ पर मौजुद है दोनों टीम के कप्तान और मैच रेफरी आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों के खिलाड़ी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सब का इस शानदार स्टेडियम में अमपाईज नई गेन के साथ पिछ की तरह बढ़ते हुए बल्ले बास तैयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए बहुत अच्छी रणिंग बिट्विन दुट्विकेट्स लेक बाइज का इस शारा अमपाईर का टीम के खाते में एक और रन बहुत सुन्दर खूब सुरश शौट चार रन के लिए गेन बाजों को ज्यादा अनुशासन से गेन बाजी करनी होगी अब अच्छा शौट है ये बहुत ही अच्छा शौट और गेन सीधा सीमा रेका के बार दर्शकों ने बड़िया माहौल बनाया है आज कौलिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उने बाल बाल बचे बल्लेबाद बहतरी इन गेन बाजी बल्लेबाद जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे हवा में खेला है ये शौट मिल गया विकेट वह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खिलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली के रफ्तार है इनके पास अपनी पारी के शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्लेबाद को और ये गेन हमा में स्थाङ्क्य बांके के शो अफिल प्रभत छीझ प्रिन है झाय हुआ हुआ है और भेज़ती है बाउंडरी लाइन के बाहर बड़ा चक्का काफी तेज दोड लगाई है पहले रन के लिए क्या दो रन मिलेंगे यहाँ पर वाइड थ्रोड खिलाडी द्वारा गेंग की गती से बीट हुए बल्ले बाज रुमान चक गेंबाजी और ये गेंबाज अपनी अंदाज में सेलिबरेट करते हुए क्वालिटी गेंबाजी कप्तान की फील्ड प्लेस्मेंट भी काफी अच्छी रही है बड़ी अगेंग बिलकुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज बड़े शॉट मारने के पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा वाह क्या कड़क शॉट मारा है जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है पूरी तरह से चुग गए बढ़िया गेंग बाजी बल्ले बाज ज़रूर पिछली गेंग के बारे में सोच रहे होंगे ओ लगी बल्ले बास को वाहा आशा करते हैं गंभीर ना हो गजब का कैच बल्ले बास है इसी फील्डिंग देखकर और ये आया इनका फेमस सल्यूट और दर्शक भी खोश नए बल्ले बास को स्ट्राइक पे रखने की बहुत कोशिश करेंगे ये कप्तान ला जवाब टाइमिंग बडिया तरीके से गैप ढूंडा और चौका बटोरा क्या बल्ले बाद फिर से बाउंडरी की कोशिश करेंगे चलो देखते हैं ओ जबरदस गेंद बाद ये ऐसी बोलिंग को खेलना नामुम्किन गेंद बाद अच्छी ले में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं जबरदस बल्ले का बढ़िया कनेक्शन और गेंग गई सीधा हवाई यात्रा पर शॉट पर नियंतर नहीं रखवाएं बल्ले बाद इसके साथ पावर प्ले समाप्त हुआ बढ़िया बोलीम बल्ले बाद को परिशानी में डाल रहे हैं याँपर बड़े शॉट मारने के पहले बल्ले बाद को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा तगणा शॉट बल्ले के एक दम बीच से निकली एगें गेंबाद अपने प्रिफ़र्ड एंड से गेंबादी करते हुए कमाल की बल्ले बाद एक फूबसूरच शॉट बड़िया फार्म में लग रहे है बल्ले बाद मिल गई सफलता गेंब एक दम ठीकाने पे बल्ले का किनारा जरूर लगा पर गेंब सीधा स्टम्स पे अच्छी एक्यूरिसी दिखा रहे है गेंबाद अपने स्पेल में तेज कराना शॉट चार रन के लिए क्या फूट टाइमिंग थी क्या बल्ले बाद फिर से बाउनरी की कोशिश करेंगे चलो देखते हैं सबर्दा सपीर लेकिन अमपाय ने दिया नौट आउट और वो अमपाय के डिसिजन से सहिमत है हलकी हलकी बारिश यहां नजर आ रही है हमें आशा है कि बारिश ज्यादा तेज ना हो बहुत अच्छी रनिंग बिट्विकेट्स शरीर पे लग गई है गेंग लेक बारिश की पुछ्टी की है अमपाय ने पूरी ताकत से खेला गया यह शार और यह पूरे चे रन हवा में खेला है यह शौर घर्जब का कैट्स बनले बाज है इसी फील्डिंग देखकर इस विकेट्स की तलाश थी इने कैपटन काफी खुछ गेंग बाज से बारिश काफी तेज होती हुई यहाँ पर अमपाय जल्द ये एक दूसरे से बात करते हुए नजर आ सकते हैं ओ जबरदस गेंग बाजी ऐसी बॉलिंग को खेलना नामुम्किन बढ़िया बॉलिंग बल्ले बास को परिशानी में डाल रहे हैं यहाँ पर और अमपाय जल्द एक दूसरे के सहमती से खेल को रोकते हुए बारिश काफी तेज उठा के मारा है आखिरकार अमपाय जल्द एक दूसरे से बात कर रहे हैं कि यह खेल जाए रख सकते हैं या नहीं खिलारी फील्द पर वापस आ रहे हैं ग्राउंड स्टाफ ने काबिले तारीफ काम किया यहाँ पर तेज गेंड बाजी को खेलना फसंद करते हैं यह बल्ले बाज ओ नजाकत भरा यह शॉट फास्ट आउट फील्ड चाज़न मिलेंगे जब यह फुल फार्म में होते हैं गेंड बाजों के छक्के छुड़ा देते हैं सुन्दर शॉट गैप में सीधा चार रन के लिए बल्ले बाज को यहाँ जोश में खोशनी गवाना चाहिए गेंड बाज को अपनी लाइन एंड लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा बाल बाल बचे बल्ले बाज बहतरीन गेंड बाजी बल्ले बाज जरूर पिछली गेंड के बारे में सोच रहे होंगे लाजवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढूंडा और चौका बटोरा ये रही पारी की आखरी गेंड आपके सामने अच्छी गेंड बल्ले बाज ने काफी लेट रियाक किया और गेंड जाके शायद बाड़ी पे लगी है शुरुआती विकेज बहुत जरूरी होंगे फिल्डिंग टीम के लिए गेंड बाज साइड चेंज करते हुए राउंड विकेट अब गेंड बाजी करेंगे आसानी से खेला एक रन के लिए ओवर दु विकेट गेंड बाजी करने का निन में और याओ जाना होगा बिना खाता खुले पविलिन के और जातुए बल्ले बाद बड़े हताश कप्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गेंड बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेंड बाजी कर रहे है अच्छा शॉर्ड बस सिंगल ही मिलेगा सही समय पे बैक अप के लिए तयार थे वहाँ गेंड बाज अपने प्रिफ़र्ड एंड से गेंड बाजी करते हुए ठीक से टाइम नहीं कर पाए वहाँ बैतर इन रानिंग बिट्विन दो विकेड दोनों बल्ले बाजों के बीच सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है सही समय पे बैक अप के लिए तयार थे वहाँ गैप में खेल दिया है क्या दूसरा रन्चुरा पाएंगे थेजिन बास को लागा आसानी से खेला एक रन के लिए भीमी गैंद इस पिच पे अच्छा विकल्प होगा अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा लॉंग लेग लग गया है शॉर्ट बॉल की उमीद कर रहे होंगे बलेबास सिंगल लेकर बलेबास अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है क्या हॉर्ट अची अढearस हॉर्ट औी विकेटार शॉर्ट साथ बटाशों बटाशों पार्ण किलिए बाराशों बटारी जाय्मी तेर्ण किली यह था सौर गेन हवा में लेकिन बाउंडरी की दूसरी तरफ और बॉल सीधा फिल्डर के पास और यह आउट पविलिन के और जातु हुए बल्ले बाद बड़े हताश अच्छी अक्यूरिसी दिखा रहे है गेन बाद अपने स्पेल में आसानी से केला एक रन के लिए शौर्ट पर नियंतर नहीं रख पाए बल्ले बाद अच्छा शौर्ट बस सिंगल ही मिलेगा अच्छा कवर किया ये थ्रो को बहु मूल ले रन बचाया अपने टीम के लिए बड़िया खेला आसानी से दो रन मिल सकते हैं स्पिनर वापस आए है गेंद बाजी के लिए वाह क्या करक्स शॉट मारा है क्या वल्ले बाद फिर से बाउनरी की कोशिश करेंगे चलो देखते हैं कमाल का शॉट और ये गया लंबा चक्छा कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज़ किया है यह अच्छा शॉट गेंद हुआ में लेकिन बाउनरी की दूसरी तरफ स्पिन गेंद बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये गजब का कैट बल्ले बाज है इसी फील्डिंग देखकर इस विकेट की तलाश थी ने कैप्टन काफी खुश गेंद बाज से हाफ चांस को सफलता में कैसे तबदिल किया जाता है इसका बढ़िया उदारन दिया है इन्होंने गजब का कैट आसानी से खेला एक रन के लिए अच्छा शौट दो रन मिल सकते हैं यहाँ स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है आसानी से दो रन मिल सकते हैं कैट में खेल दिया है क्या दूसरा रन चुरा पाएंगे किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतो पूर होते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए देखना होगा क्या गेन बाज शॉर्ट पिच गेन की कोशिश करेंगे इस पिच पे क्याप में खेल दिया है क्या दूसरा रन चुरा पाएंगे बैटर इन रनिंग बिट्विन दुविकेड दोनों बल्ले बाज उनके बीच अच्छा शॉट है ये बहुत ही अच्छा शॉट और गेन सीधा सीमा रेखा के बार गेन बाज साइड चेंज करते हुए राउंड दुविकेड अब गेन बाज ही करेंगे और याउड बहुत ही अच्छा कैच फील्डर के दौरा काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दौरा आए स्पिन गेन बाज वापस आते हुए गेन बाज साइड चेंज करते हुए राउंड दुविकेड अब गेन बाज ही करेंगे ठीक से टाइम नहीं कर पाए वहाँ मुली चर्किंग चर्किंग